पहली बार ऐसा मेरे साथ हुआ है, मैं फंसा हूँ कभी इस तरह की सिचुएशन में और मेरे साथ में कंपनी आगे नहीं आई है भाई सपोर्ट के लिए, हेल्प के लिए। I am you know still feeling very bad. इस वीडियो में एक चीज़ स्पेशल ये है कि जो वीडियो का कैमरामैन है बहुत ही क्यूट एंड स्मार्ट कैमरामैन है। So I want to say special thanks to her. हाँ जी वीरो, की हाल चाल, नमस्कार, आदाब एंड सत श्री अकाल। सो भाई फाइनली कार वापस आ गई है और क्या क्या रिपेयर का कॉस्ट आई है, क्या क्या खर्चा आया, सो वो आपके साथ आज शेयर करने वाला हूँ वीडियो में। तो I thought guys I should share update with you कि कार बिकॉज वापस आ गई है एंड uh, आप लोगों ने पिछली दोनों वीडियो देखी regarding service and all. So आज फाइनली इसके बारे में भी बात कर लेंगे कि क्या क्या चीज़ इसमें रिपेयर हुई है। सो, आपको दिखा देता हूँ एक बार। सो, ये देखो भाई, अभी आपको देख के लग रहा है कि जो है कार का एक्सीडेंट हुआ था, अभी पूरी की पूरी एकदम दोबारा से नहीं होगी यार, जैसे नॉर्मली कार आप लेते हो शोरूम से, बिल्कुल देख के पता नहीं चला कि कार का जो एक्सीडेंट हुआ था। बट जब एक्सीडेंट हुआ था उस टाइम तो यार आपने देखी हालत कैसी थी। सो, बाकी जो जो चीज़ रिपेयर हुई आपको इधर से दिखा देता हूँ। एंड लुक here, ये जो है पूरा आप देख सकते हो, ये जो है पूरा पता भी नहीं चल रहा देखने से कि ये रिपेयर जो है किया गया है नहीं किया गया है। और ऑलमोस्ट जो है पूरा इधर भी देखिए, ऊपर भी देख लीजिए इधर। सो पूरा ये जो था, अब I don't know इसको रिपेयर कहाँ से किया है। ये जो पूरा पार्ट था ये पूरा अंदर प्रेस हो रखा था। I don't know अब इसको काट के जो है इन्होंने लगाया है या पूरा नया सेट किया, जो भी किया भाई, लेकिन कहीं पे भी कुछ भी जोड़ वगैरह कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। और ऑलमोस्ट मेरे को तो पूरा नया ही लग रहा है। आप इस तरफ देखिए विंडो वगैरह, सो यहाँ पे थोड़ा सा दिखाई दे रहा है कि कुछ यहाँ पे जो है जोड़ वगैरह जॉइंट सा है, बट कुछ भी बहुत ज़्यादा पता चल नहीं रहा है देखने से। एंड I don't know, पीछे से दिखाता हूँ आपको। Look at the car from the back. So पीछे से आप देखोगे तो पूरा जो बम्पर जो है पूरा चेंज करा है इसके अंदर। इसका ये वाली लाइट पूरा डैमेज हुई थी, पूरा मेरे को लग रहा पूरा चेंज कर दिए दोनों लाइटें यहाँ पे। और बिकॉज ये वाली लाइट भी थोड़ा सा मुड़ गई थी। आई थिंक कि जो बूट का जो डोर है उसमें कुछ नहीं किया गया, वो वैसा का वैसे ही जैसे पहला था उसमें कोई चेंज नहीं है। बम्पर चेंज किया गया पूरा डब्ल्यू एट का जो मैंने लगाया हुआ था उन्होंने वही लगाया, बाकी जो लाइट्स थी सेम वही है। बट एक चीज़ थोड़ा सा इसमें अभी जो ठीक नहीं हुई है वो मैं अभी रेज करूँगा service center का, एंड I hope वो ठीक कर देंगे। ये देखिए, ये जो है इसकी पोजीशन सेंटर में होनी चाहिए थी, बट ये थोड़ा सा जो है राइट तरफ हो गया जैसे कि एक्सीडेंट के टाइम पे था। तो आई थिंक इसको वो शायद रिपेयर करना भूल गए होंगे या फिर इसको ठीक नहीं किया। So I raise it to again और इसको मैं रिपेयर कर लूँगा, कोई बड़ा इशू नहीं है। और जब कार का एक्सीडेंट हुआ यार तो उस टाइम पे तो आई वॉज सो सैड कि यार मेरे को भाई सच में इतना बुरा लग रहा था, और अब भी मेरे को इतना बुरा लग रहा है कि इवन मेरा ये कार चलाने का बिल्कुल भी मन नहीं है। मैं इतना फेडअप हो गया था यार सर्विस से, और अब भी यार मैं बहुत ही खुश नहीं हूँ। Still I am so sad with the service of you know Mahindra. और ये कार आ चुकी है घर पे, वैसे दो तीन दिन इसको हो चुके हैं, बट आज मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और जब से कार आई भाई मैंने इसको चलाया नहीं है, मेरा बिल्कुल भी इसको मन नहीं कर रहा चलाने का। बहुत सारे मेरे भाई लोग सर्विस सर्विस के बारे में बोल रहे हैं कि नहीं भाई सर्विस तो अपने अपने के ऊपर डिपेंड करती है, सिटी टू सिटी डिपेंड करती है। भाई मैं मानता हूँ आपकी बात, सिटी टू सिटी डिपेंड करती है, और मेरे सिटी में भी मेरे को अच्छी सर्विस मिलती है। बट एज अ कस्टमर एज ए कस्टमर जब आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी कंपनी की, ब्रांड की, जब आप फंसे हो रास्ते में आपका एक्सीडेंट हो गया, तब तो आपका कोई काम नहीं आया ना भाई। तब वहाँ से कि मैं अपनी सिटी में थोड़ी ना कॉल करूँगा 200 किलोमीटर दूर। सो दैट इज़ सर्विस. उसकी बात मैंने अपनी वीडियो में की थी कि ऑन द स्पॉट जब मेरे को सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी, मेरे को वहाँ पे कुछ भी हेल्प सपोर्ट नहीं मिला। That was the reason I got fed up और still I am not happy. So यार बाकी सर्विस के बारे में आज बात बिल्कुल करने का मन नहीं है भाई। और I think I don't know कि उन्होंने डोर चेंज किया है नहीं, मैंने पूछा भी नहीं है, बिकॉज मैंने एक ही चीज़ बोली थी <laughs> service center पे, मैंने भैया आप मेरे को कार ठीक करके दे दो, मेरे को मेरी कार दोबारा से नई लगनी चाहिए कि मेरी कार नई हो गई है। क्या क्या आपको जोड़ना है, काटना है, नया पार्ट डालना है, आप डाल लेना, I don't care about that, बस मेरे को मेरी कार देखने से नई लगनी चाहिए। ये विंडो से सबसे पहली बार कार का एक्सीडेंट हुआ था गाइस, तब से ही ये प्रॉब्लम थी कि उन्होंने रिपेयर तो की थी, बट जब हम इसको बंद करते थे तो लोहे की जो है ये टक टक आवाज़ आती थी। मैंने बाद ये देखो, और ये आवाज़ आज तक ऐसे आती है, ठीक नहीं हुई है। बाकी इसके अलावा गाइस पूरी कार में जो है और कोई प्रॉब्लम नहीं थी। तो पीछे का विंडो था, पीछे का ग्लास था, ये वाला पार्ट था, और वो सारी चीज़ जो है इंश्योरेंस में ठीक हो गया है। और अब फाइनल बात कर लेते हैं भाई कि इंश्योरेंस की फाइनल कॉस्टिंग क्या आई है। सो फाइनल जो कॉस्टिंग आई है इंश्योरेंस की वो समवेयर अराउंड आई है फिफ्टी फाइव सिक्सटी थाउजेंड के आसपास जो है फाइनल बिल जो मेरे को आया है। एंड उस सिक्सटी थाउजेंड के अलावा भी जो और जो कॉस्ट आई है गाइज, वो कॉस्ट आई है समवेयर अराउंड सात से आठ हज़ार रुपये मैंने एडिशनल पे की है। जब मैंने कार को टो कराया था तो वो मेरे से तीन चार हज़ार रुपये लेके गया था। उसके बाद में फिर मेरठ लेके आए थे भाई, तो उसमें भी खर्चा एक तरह से मैं मानूंगा कि मैं अपना डीजल डाल के इसको यहाँ पे लेके आया हूँ ख़राब हालत में, तो वो भी मेरा एक एडिशनल खर्चा है दो ढाई हज़ार रुपये का। उसके बाद में शोरूम में जब कार रिपेयर हो गई थी तो रिपेयर होने के बाद भी जो था इसमें मैंने अराउंड तीन हज़ार रुपये के आसपास पे किए थे। वो पूरा अंदर से उन्होंने ड्राई क्लीन की थी और जो भी चीज़ें की थी तो उसका अलग से चार्ज था, वो इंश्योरेंस की कॉस्ट में कवर नहीं था। This was the full update guys, I thought I should share with you about the car accident. बाकी कार अभी जो है पूरी नई लग रही है देखने से, और कोई भी फर्स्ट टाइम या कोई भी बंदा इसको देखेगा तो बिल्कुल देखने से ऐसा नहीं लग रहा कि यार जो है कार का एक्सीडेंट हुआ था या कुछ भी ऐसा हुआ था। बट यार देखो कार रिपेयर हो जाती है, एक्सीडेंट होते रहते हैं, बट सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं दोबारा से रेस करूंगा, सी एक्सीडेंट होता रहेगा, कार ठीक होती रहेंगी, ये सब चलता रहेगा, इसीलिए इंश्योरेंस कंपनी होती है, इसीलिए service center और कंपनी होती हैं। लेकिन जब एज अ कस्टमर यार आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत आपको आपकी कंपनी की जिसकी आप कार लेके घूम रहे हो, और आप लोगों ने कार इसीलिए ली है guys just because of the trust, just because of the build quality and all, build quality, safety, तो इस कार आपको पता ही भाई उसमें मैं बिल्कुल क्वेश्चन नहीं उठा रहा हूँ, बिकॉज मेरे साथ में दो साल में आज तक प्रॉब्लम नहीं हुई थी, मैंने कभी कुछ नहीं बोला भाई, लेकिन आज मेरे साथ में प्रॉब्लम हुई है तो मैं रेस करूँगा। पहली बार ऐसा मेरे साथ हुआ है, मैं फंसा हूँ कभी इस तरह की सिचुएशन में और मेरे साथ में कंपनी आगे नहीं आई है भाई सपोर्ट के लिए, हेल्प के लिए। I am you know still feeling very bad. और एक टाइम था कि भाई जब मैं इस कार में बैठा करता था, चलाता था, तो अंदर से वो फीलिंग आती थी, कॉन्फिडेंस अंदर से आता था, और मेरा मूड ख़राब भी होता था तो भाई वो ठीक हो जाता था इस कार को चलाने के बाद में। बिकॉज इस कार का जो रौला है वो इसी तरीके का है कि आप जब इसमें बैठोगे तो अंदर से कॉन्फिडेंस फील करते हो। बट यार अब तो भाई इस कार को सच बता रहा हूँ भाई, चलाने का मन नहीं कर रहा अब तो। तब से मैं ऑल्ट्रोज ही चला रहा हूँ और ये कार को आए हुए भी ऑलमोस्ट एक हफ़्ता हो चुका है। तो आई थॉट कि आपके साथ आज जो है शेयर कर देता हूँ अपडेट। और मैं एक हफ्ते से भाई ऑल्ट्रोज चला रहा हूँ, इसको चलाने का मन भी नहीं था। और अभी recently I planning for a trip hill station, so भाई मैं इसको लेके नहीं जाऊँगा, मैं जो है ऑल्ट्रोज ही लेके जाऊँगा फैमिली के साथ, बिकॉज क्योंकि यार आपके साथ ये इंसिडेंट्स पहली बार ही होते हैं लाइफ में, रोज़ रोज़ तो होते नहीं। और बस भाई बोलना चाहता नहीं हूँ। So this is it guys, I hope मैंने कॉस्टिंग वगैरह सब आपको बता दी है और आपको पता चलेगा क्या कॉस्ट क्या खर्चा आया इसको रिपेयर करने। बाकी आपने कार देख लिया, रिपेयर होके आपके सामने आ गई है। So this is it guys in this video. जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो में with a new interesting topic. Till then stay healthy and safe, love you all, take care, bye bye. And एक चीज़ और गाइस इस वीडियो में जो बहुत स्पेशल है आपको दिखाना चाहता हूँ वो ये, thanks to the cameraman and जो कैमरामैन है इस वीडियो का भाई, you won't believe, hey thanks, special thanks to my cameraman, my little and cute cameraman. And वो आधे घंटे से she is recording all video. So I want to show you guys, look, hey my little cute cameraman, look here, look here, where you going? Thanks to my little cute cameraman for recording all the video. You want to say something, Anaya?
Nothing, I'm just going home.
You want to say something about recording? How you record? How's your experience? Tell me.
Nice.
Nice. Tell me something.
Now you see our video what I recorded.
Huh? What else?
One
<laughs> Mm, Sharma गया मेरा कैमरामैन एंड भाई special thanks to her. So this is it guys, मिलते हैं जल्दी आपसे नई वीडियो में। Till then stay healthy and safe, love you all, take care, bye bye.